नमस्कार, आज हम लोग पढ़ेंगे जन्म बाधा, जो कि सुधा जी द्वारा लिखित रचना है। प्रस्तुत कहानी जन्म बाधा समस्या प्रधान कहानी है, जो हमारे यहाँ लिंग विभेदीकरण है, लड़का और लड़की जो लिंग के आधार पर है। समस्या के विषय में अपना विचार प्रकट करते हुए लिखा है कि किस प्रकार माता पिता की उपेक्षा का शिकार। जैसा कि आप जानते हैं कि पुत्र के जन्म पर खुशी मनाया जाता है और पुत्री के जन्म पर शोक की स्थिति होती है। हमारे समाज में किस प्रकार माता पिता की उपेक्षा का शिकार बारह वर्षीय गुड्डी अपनी मुक्ति के लिए प्रधानमंत्री से गुहार लगाने को मजबूर है। एक बारह वर्ष की अबोध बालिका है जिसका नाम गुड्डी है। गुड्डी बारह वर्षीय एक लड़की है, उससे छोटे तीन भाई हैं, बबलू, गुड्डू, मुन्नू तथा तीन बहनें रीता, मीता और छुटकी। झाड़ू लगाते समय उसे एक लीड मिलती है। क्या मिलता है? तो उसको एक लीड मिलती है जो अभी पूरी खत्म नहीं थी, मतलब उसमें कुछ इंक बचा हुआ था। वह मन ही मन सोचती है कि किसी की फिजूल खर्चियाँ पर पापा नाराज होते हैं, परंतु वह इसलिए चुप रह जाती है क्योंकि उसे अपनी मुक्ति के लिए प्रधानमंत्री को पत्र लिखना है। वह पापा के झोले से लिफाफे व कागज निकाल लेती है और पत्र लिखने का निश्चय करती है और वह पत्र लिखने के लिए चली जाती है, क्योंकि माँ सो गई थी। माँ कहाँ है? तो माँ सोई है। पत्र लिखने से पूर्व उसके मन में प्रश्न उठता है, क्या लिखूं, कैसे लिखूं, यदि गलती लिखूं तो मेरी बातों पर ध्यान देंगे या नहीं। बहुत सारे उनके मनोभावनाओं में विचार आता है कि कैसे इस चिट्ठी को मैं लिखूं, लेकिन उसका अंतर्मन विश्वास प्रकट करता है कि क्यों नहीं सुनी जाएगी मेरी बात, हिज्जे गलत हो पर बातें तो सही हैं। माने शब्द गलत भी हो लेकिन भावना तो प्रकट होती है उस भाषा में। इसी विश्वास के साथ श्री गणेश जी का नाम लेकर उसने जय माता रानी से निवेदन करते हुए एक चिट्ठी लिखी। दो, भगवान मेरे कोई मदद करने वाला नहीं है, तथा पत्र लिखने लगी।
प्रधानमंत्री जी प्रणाम। मैंने सुना है बंधुआ मजदूरों को उनके मालिकों से छुड़ाया जा रहा है, मुझे भी छुड़ा दीजिए। मेरे तीनों भाई स्कूल जाते हैं। मैं अपनी पढ़ाई के बारे में पूछती हूँ तो पापा कहते हैं बाद में देखा जाएगा। मैं दिन भर घर के कामों में लगी रहती हूँ। घर के सारे बर्तन तथा कपड़ों का धोने का कार्य मेरा है। रोटी बनाती बनानी भी पड़ती है। सब्जी माँ की तरह नहीं बन पाती है, इसलिए नित्य मैं डांट सुनती हूँ, गाली गलौज सुनती हूँ। एक पल भी आराम का अवसर नहीं मिलता। वो अपनी वेदना एक चिट्ठी के माध्यम से प्रधानमंत्री के सामने प्रस्तुत कर रही है। फिर भी सब हमें धीमर या सुस्त कहते हैं। ये धीमर जो स्वस्थ है देहाती शब्द है और हमारे यहाँ सुस्त लोगों के लिए धीमर शब्दों का प्रयोग किया जाता है। मामा जी की जिद पर दो वर्ष पूर्व मेरा नाम स्कूल में लिखाया था। एक महीने के बाद स्कूल जाना बंद कर दिया गया, क्योंकि माँ को बच्चा होने के कारण घर का सारा काम मुझे करना पड़ता है। माँ से अपनी पढ़ाई के बारे में कहा तो पापा ने कहा, घर में जैसे ककहारा सीखा है वैसे ही आगे भी कुछ पढ़ लेना। मतलब उसकी बातों पर उसके जो भावनाएं हैं, उसकी जो मनोदशा है, उसके ऊपर न मम्मी ध्यान दे रही है और न ही पिता उसके ध्यान दे रहे हैं। लेकिन न तो घर में कोई पढ़ाने वाला है और न ही मैं अपनी मर्जी से स्कूल जा सकती हूँ। ऐसी स्थिति में मुझे भी बंधुआ मजदूरों की भांति मुक्ति कराइए। आपकी बेटी गुड्डी। फिर पापा के आने की आवाज़ सुनाई दी। दरवाज़ा खोलने दौड़ पड़ी, क्योंकि देर होने पर डांट सुननी पड़ती। माँ सोई थी, इसीलिए चाय बनाने का आदेश मिला। पत्र लिखने के बाद उसके मन में एक विश्वास जगा कि तब तक चाय बनानी होगी जब तक मेरी मुक्ति की घोषणा नहीं होगी। परितंत्र और बंधुआ मजदूर के विश्वास उसमें एक अजीब सा परिवर्तन पैदा हुआ। आज अगर आपको जेल में डाल दिया जाए तो कैसा वेदना होगा, उसी तरह से ये जन्म बाधा सुधा जी द्वारा समाज में व्याप्त बेटा बेटी के जन्म की और सामाजिक कुरीतियों पर बड़ा ही कुठाघात किया गया है। ये वीडियो आप न्यू Education Point के तरफ से देख रहे थे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।